हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Shivani art classes की आज की इस क्लास में। और आज इस क्लास में हम देखेंगे गुफाओं की चित्रकला youth competition times chapter four. तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को। और आज की क्लास में हम देखेंगे गुफाओं की चित्रकला के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न। वीडियो इधर कुछ दिनों से नहीं दिया जा रहा था, उसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे। कुछ प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से हम वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे। तो आज हम देखेंगे गुफाओं की चित्रकला और अब आप अब अब आप अपनी तैयारी एकदम बेहतर ढंग से स्टार्ट कर दीजिए, नोट्स बना लीजिए और सभी चीज़ें नोट्स में नोट डाउन किया कीजिए। रिवीजन में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। पहले भी मैं ऐसा कहती आ रही थी, तो जिन्होंने रिवीजन किया होगा, अपने नोट्स को बनाया, रिवीजन किया अच्छे से, उनको सिलेक्शन मिला। और अगर किसी को सिलेक्शन नहीं मिला, किसी कारणवश रह गया, तो इस बार आप अपनी एक सीट निश्चित रूप से मान के चलिए कि मुझे अपनी एक सीट लेनी ही है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, इटालियन फ्रेस्को पेंटिंग की तकनीक किसके समान है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, अजंता भीति चित्र, बाघ चित्र, पहाड़ी चित्र, जयपुरी फ्रेस्को। तो आप अच्छे से पहले ये जानिए कि फ्रेस्को तकनीक है क्या, ठीक है। फ्रेस्को जो होता है ये म्यूरल पेंटिंग की एक तकनीक होती है जिसे ताज़ा रूप से बिछाए गए या फिर गीले चूने के प्लास्टर पर निष्पादित किया जाता है, ठीक है। और इटालियन फ्रेस्को का अर्थ ही होता है ताज़ा। तो यह तकनीक किसके समान है आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी हो जाता है, जयपुरी फ्रेस्को, ठीक है। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में जो दिया गया है उसको भी साथ में हम पढ़ते हुए चलेंगे। इटालियन फ्रेस्को पेंटिंग की तकनीक में सूखे भित्ति पर चित्रकारी की जाती है जिसे फ्रेस्को सेक्को कहा जाता है। तो ध्यान दीजिएगा, भारत में फ्रेस्को ब्यूनो चित्रण का उदाहरण जो है वो आपके जयपुरी फ्रेस्को तकनीक में प्राप्त होता है। राइट आंसर इसलिए यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि बाघ चित्र होगा नहीं, पहाड़ी चित्र नहीं होगा, अजंता भित्ति चित्र नहीं होगा। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, जयपुरी फ्रेस्को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टू, ध्यान दीजिएगा, बाघ गुफाएं स्थित हैं मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश। आप सभी लोग अच्छे से जानते हैं कि बाकी गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं, ये आपकी मध्य प्रदेश में है, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। इसके विषय में जो यहाँ पर डिटेल में दिया गया है इसको भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, इससे हमें और भी चीज़ें जानने को मिलती हैं। जैसे बाघ की गुफा मध्य प्रदेश में स्थित है। बाघ की गुफाएं विंध्याचल पर्वत श्रेणी के निकट ही नर्मदा की सहायक नदी बाघिनी या बागमती नदी के पास स्थित हैं।
स्थानीय लोग जो है वो बाघ गुफाओं को पंच पांडु यानी कि पांच पांडवों की गुफाओं के नाम से भी पुकारते हैं। बाघ गुफा की खोज कब की गई थी? तो बाघ गुफा की खोज 1818 ईस्वी में लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड ने किया था। डेंजरफील्ड ने बाघ गुफा का विवरण जो है एवं परिचय मुंबई से प्रकाशित साहित्यिक विनिमय संघ की पत्रिका के द्वितीय अंक में छपवाया था। बाघ गुफा का विस्तृत परिचय प्रकाशित किया डॉक्टर इम्पे ने। बाघ गुफा के पास बाघेश्वरी देवी का प्राचीन मंदिर भी स्थित है। और अगर आप इन सभी गुफाओं के विषय में डिटेल में जानना चाहते हैं तो चैनल पर आप जरूर Playlist में देखिए, सभी गुफाओं के विषय में डिटेल में आपको मिल जाएगा। वीडियो के ऊपर में आई बटन भी दिया जाता है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, रावण का कैलाशोत्तोलन नामक मूर्ति शिल्प है। एलोरा गुफा, अजंता गुफा, एलिफेंटा, बादामी गुफा। यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाता है। रावण का जो कैलाशोत्तोलन नामक मूर्ति शिल्प है ये एलोरा गुफा में है और इस मूर्ति शिल्प का निर्माण जो है सोलहवीं, सोलह गुफा संख्या सोलह में है। ठीक है, इस मूर्ति शिल्प का निर्माण गुफा संख्या सोलह में है। आठवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में राष्ट्रकूट सम्राट कृष्ण प्रथम ने करवाया था। ठीक है, गुफा संख्या सोलह में ये मूर्ति आपको मिलती है, रावण का कैलाशोत्तोलन नामक मूर्ति शिल्प, और इसका निर्माण आठवीं शताब्दी में राष्ट्रकूट सम्राट कृष्ण प्रथम ने करवाया था। इस मंदिर के उच्चतम शिल्प का उदाहरण जो है रावण द्वारा कैलाश पर्वत का उठाने का दृश्य है। हमने NCERT क्लास इलेवन की भी करा दी है, क्योंकि उसमें जो चीज़ें दी हुई हैं वो थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ने का अवसर मिलता है। अगर आपने वो भी Playlist नहीं देखी है तो आप ज़रूर देखिए, वहाँ पे ये भी बताया गया है। रावण द्वारा कैलाश पर्वत को उठाने का दृश्य जो है गुफा संख्या सोलह में है और इसके विषय में और भी डिटेल में बताया गया है। यहाँ पे चूँकि पूरे क्वेश्चंस को कराना होता है तो ज़्यादा डीप पे नहीं बता सकते हैं। इस मंदिर के जो उच्चतम शिल्प का उदाहरण है वो रावण द्वारा कैलाश पर्वत का उठाने का दृश्य है। भगवान शिव गंभीर मुद्रा में पार्वती सहित कैलाश पर्वत पर विराजमान है और अपने चरणों से कैलाश पर्वत को दबा रहे हैं। रावण की आकृति में शक्ति झलकती है। दृश्य में पूर्ण सजीवता दिखाई गई है। सीधी खड़ी चट्टानों को काटकर एलोरा में लगभग चौंतीस मंदिरों का निर्माण किया गया है। ये भी आपका पूछा जाता है कई बार एग्जाम में। एलोरा में लगभग चौंतीस मंदिरों का निर्माण किया गया है, ध्यान दीजिएगा। और उनमें से बारह गुफा जो है वो बौद्ध धर्म के मध्य है, सत्रह हिंदू धर्म के तथा पांच गुफाएं जैन धर्म से संबंधित है। यानी आपसे ये भी पूछा जाता है कौन सी ऐसी गुफा है जहाँ तीनों धर्मों की तीनों धर्मों से रिलेटेड आपको मंदिर मिलते हैं। तो एलोरा में आपको तीनों धर्म से रिलेटेड मंदिर मिलते हैं, जैसे कि बारह गुफा आपकी बौद्ध धर्म है, तीनों धर्मों की गुफाएं हैं वहाँ पे। बारह गुफा बौद्ध धर्म है, सत्रह गुफा हिंदू धर्म की तथा पांच गुफा जैन धर्म की। इस तरह से वहाँ पर चौंतीस गुफा मंदिरों का निर्माण किया गया है।
पुस्तक अजंता म्यूरल्स के लेखक कौन है? ठीक है, पुस्तक अजंता म्यूरल्स के लेखक कौन है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अजीत घोष। ठीक है, अजंता म्यूरल्स के लेखक हैं अजीत घोष। अगर आपने अभी तक चैनल पर जो पुस्तक और लेखक का वीडियो है नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी पुस्तक और लेखक के विषय में बताया गया है। ठीक है, वाचस्पति गैरोला ने अपनी पुस्तक भारतीय चित्रकला में अजंता के चित्रों के विषय को तीन भागों में बांटा है। प्रथम श्रेणी में आलंकारिक, जिसमें विविध आलेखन बनाए गए हैं, और द्वितीय श्रेणी रूप वैदिक, बुद्ध के दार्शनिक एवं आध्यात्मिक स्वरूप तथा पद्मपाणि, वज्रपाणि ये सब बनाया गया है। और तीसरी श्रेणी में जातक कथाएं, यानी कि भगवान बुद्ध की कथाएं। अजंता को यूनेस्को ने अठारह सौ, ठीक है, अठारह सौ तिरासी, अजंता को यूनेस्को ने अठारह सौ तिरासी में विश्व धरोहर स्थल घोषित किया। आपसे ये चीज़ पूछा जाता है तो याद रखेंगे, अजंता को यूनेस्को ने अठारह सौ तिरासी में क्या विश्व धरोहर स्थल घोषित किया। उन्नीस सौ चौवन में यूनेस्को के द्वारा न्यूयॉर्क से अजंता के रंगीन चित्रों का एक संग्रह पेंटिंग्स ऑफ अजंता केव्स नाम से प्रकाशित हुआ था। अजंता गुफा की खोज किसने की थी? तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, अजंता गुफा की खोज सर्वप्रथम 1819 में, ठीक है, अजंता गुफा की खोज सर्वप्रथम 1819 में जॉन स्मिथ ने, किसने? जॉन स्मिथ ने। अजंता गुफा की खोज 1819 में जॉन स्मिथ ने किया था। अजंता में क्यूरेटर की नियुक्ति कब की गई थी, ये भी आपका क्वेश्चन बनता है। तो अजंता में क्यूरेटर की नियुक्ति जो हुई थी वो 1908 में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अजंता में क्यूरेटर की नियुक्ति 1908 ईस्वी में। ठीक, इस तरह से आपके कई क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो गए। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, द्वार मार्ग पर पार्श्व में स्थित सूर्य और इंद्र, ठीक है, द्वार मार्ग पर पार्श्व में स्थित सूर्य और इंद्र की उभार शिल्प स्थित हैं। तो ये एलिफेंटा गुफा में है। राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, एलिफेंटा गुफा। एलिफेंटा गुफा की त्रिमूर्ति जो है वो भारतीय मूर्ति कला में भाव अभिव्यक्ति उसकी दिखाई देती है, बहुत ही श्रेष्ठ, सुंदर व प्रसिद्ध है। त्रिमूर्ति मतलब ब्रह्मा, विष्णु एवं महेश, तीनों देवता उसमें सम्मिलित होते हैं, जिनके तीन रूप होते हैं, सृष्टा, पालनकर्ता तथा संहार के रूप में दिखाया गया है। और केंद्र की मुखाकृति जो है वो कल्याणकारी शिव की होती है। एलिफेंटा की महेश मूर्ति एक स्वतंत्र मूर्ति है। इसको सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है? डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी को। एलिफेंटा की गुफाएँ जो हैं समुद्र तट से छह मील मुंबई समुद्र तट के अंदर एक छोटे से टापू पर स्थित हैं।
कालक्रम के अनुसार गुफाओं का सही अनुक्रम आपसे यहाँ पर पूछा गया है तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, भाजा, कार्ले, बादामी और एलोरा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, एलोरा की गुफाएँ किस काल से संबंधित थी? और ये क्वेश्चन आपके पीजीटी 2016 के एग्जाम में पूछा भी गया था। तो एलोरा की जो गुफाएँ थी ये राष्ट्रकूट, ठीक है, राष्ट्रकूट राजवंश के शासनकाल में इनका निर्माण हुआ था और ये गुफाएँ राष्ट्रकूट काल से ही संबंधित मानी जाती हैं। एलोरा की गुफाएँ कहाँ हैं? तो एलोरा की गुफाएँ महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित हैं। एलोरा की गुफा को वेरुल के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि एलोरा की गुफाओं को वेरुल वेरुल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने 756 से 733 ईस्वी के मध्य कराया था। एलोरा में कुल 34 गुफाएँ हैं, एक से बारह बौद्ध धर्म की गुफाएँ हैं, तेरह से उनतीस गुफाएँ हिंदू धर्म की हैं और तीस से चौंतीस गुफाएँ आपकी जैन धर्म से संबंधित हैं। विश्व प्रसिद्ध कैलाश मंदिर जो एलोरा है ये गुफा संख्या 16 में स्थित है और एलोरा की गुफा संख्या 32 को इंद्र सभा के नाम से जाना जाता है। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है, तो याद रखेंगे एलोरा की गुफा संख्या 32 को इंद्र सभा के नाम से जाना जाता है। और ये गुफाओं से रिलेटेड क्वेश्चन आपके सभी आर्ट एग्जाम में लगभग पूछे जाते हैं, L T grade, T G T, P G T, ठीक है, और डी एस एस बी में भी ये सभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, अजंता की चित्रकला किस काल से संबंधित है? अजंता की जो चित्रकला है ये सातवाहन और गुप्त काल से संबंधित है। अजंता की गुफाओं का अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पर आपको बहुत पहले ही इसका वीडियो दिया जा चुका है और वहाँ पे एकदम टॉपिक वाइज सब कुछ अच्छे से बताया गया है, क्रम वाइज, ठीक है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें और इसी के साथ आपको सभी गुफाओं के वीडियो वहाँ पर मिल जाएंगे। उस Playlist में गुफाओं की चित्रकला अगर आप सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। तो अजंता की चित्रकला किस काल से संबंधित है? सातवाहन और गुप्त, ठीक है। अजंता की चित्रकला का माध्यम आपसे पूछा जाता है तो उसका जो माध्यम है टेम्परा माध्यम है, ठीक है। और टेम्परा अगर ऑप्शन में नहीं मिलता तो फ्रेस्को तकनीक होता है। अजंता के भित्ति चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग मिलता है? तो वहाँ पर खनिज रंगों का प्रयोग सर्वाधिक किया गया है, ठीक है। अजंता में नीला रंग जो है प्रयोग किया गया है लेपिस लाजुली, ठीक है। मुख्य रूप से ये ईरान यानी कि फारस से मंगाया जाता था। और अजंता गुफा में पीले रंग का भी प्रयोग हुआ है और ये शंखिया के भस्म से बनाया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए।
एलिफेंटा गुफाओं महाराष्ट्र को लगभग सदी में बनाया गया। तो एलिफेंटा की गुफाओं को किस सदी में बनाया गया आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाता है, आठवीं से ग्यारहवीं शताब्दी। ठीक है, एलिफेंटा गुफाओं का निर्माण जो है आठवीं से ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य राष्ट्रकूटों के सामंत शिलाहारों ने कराया था, यानी कि राष्ट्रकूट शासकों ने ही कराया था। और एलिफेंटा की जो गुफा है ये महाराष्ट्र में मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया से 10 किलोमीटर दूर अरब सागर में एलिफेंटा द्वीप पर स्थित है। ठीक है, एलिफेंटा में कुल कितनी गुफाएं हैं? तो यहाँ पर कुल सात गुफाएं मिलती हैं। और एलिफेंटा गुफा की जो त्रिमूर्ति है ये 20 फीट है, सिक्स पॉइंट वन मीटर ऊंची है। और यहाँ पर महेश मूर्ति यानी कि रॉक कट एलिफेंटा में स्थित है। महेश मूर्ति कहाँ पर स्थित है आपसे पूछा जाता है, तो रॉक कट एलिफेंटा में स्थित है। एलिफेंटा का प्राचीन नाम अगर पूछा जाए तो धारापुरी। ठीक है, धारापुरी टापू पर स्थित होने के कारण इसका नाम धारापुरी था। और यहाँ पे एक विशाल हाथी की मूर्ति दिखाई दी थी, इसीलिए यहाँ को एलिफेंटा के नाम से जाना गया। और भी डिटेल में आप वीडियो ज़रूर देखें, वहाँ से जानकारी प्राप्त करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर फिर से क्वेश्चन है, बाघ की गुफाएं कहाँ स्थित है? बाघ की गुफाएं आपकी मध्य प्रदेश में हैं और धार जिले में स्थित हैं, ये भी याद रखेंगे। बाघ गुफाओं की खोज सर्वप्रथम अठारह सौ ईस्वी में डेंजरफील्ड ने किया था। यहाँ पर नौ गुफाएं हैं, सभी गुफाएं बिहार गुफाएं हैं। बाघ के भित्ति चित्रण के लिए ग्लू रंग यानी गोंद मिश्रित रंग तकनीक का प्रयोग किया गया है। बाघ की चौथी गुफा को रंग महल कहा जाता है, पूछा जाता है कई बार एग्जाम में, तो बाघ की चौथी गुफा को रंग महल कहा जाता है। और बाघ की गुफाओं का समय जो था चौथी व पांचवी शताब्दी, यानी ये गुप्तकालीन गुफा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बादामी गुफा मंदिर किस राज्य में स्थित है? बादामी गुफा मंदिर जो है ये आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। ठीक है, बादामी गुफा मंदिर कर्नाटक के बागलकोट जिले में स्थित है। पहले बादामी की गुफा मंदिर जो महाराष्ट्र के अंतर्गत बीजापुर जिले में स्थित थी, आ, लेकिन अब कर्नाटक राज्य के बागलकोट जिले में स्थित है। ठीक है, बादामी गुफा मंदिर की खोज 1924 ईस्वी में स्टेला क्रैमरिश ने किया था। बादामी के भित्ति चित्रों की सर्वप्रथम प्रतिलिपि जो है जे एम अहिवासी ने तैयार की थी। ये भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है कि बादामी के भित्ति चित्रों की प्रतिलिपि सर्वप्रथम किसने तैयार की थी? जे एम अहिवासी ने। बादामी गुफा संख्या एक में नटराज शिव की प्रतिमा है। जब इस तरह से आप सभी चीज़ों को डिटेल में देखेंगे, जो आपका डिस्क्रिप्शन दिया जाता है यहीं से आपके नए क्वेश्चन बना दिए जाते हैं। ठीक है, तो बादामी की गुफा संख्या एक में नटराज शिव की प्रतिमा है। ब्राह्मण धर्म से संबंधित प्राचीनतम भित्ति चित्र बादामी की गुफा से उपलब्ध होते हैं और बादामी की गुफाएं शैव, वैष्णव, जैन धर्म से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, बादामी गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? फिर से वही क्वेश्चन रिपीटेड है, तो आंसर होगा डी, कर्नाटक।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, सित्तनवासल गुफाएँ स्थित हैं। सित्तनवासल की गुफाएँ कहाँ पर स्थित हैं? केरल में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, तमिलनाडु में। सित्तनवासल की गुफाएँ तमिलनाडु के पुदुकोट्टई जिले में स्थित हैं। और इससे रिलेटेड कुछ और भी जानकारियाँ आप जान लीजिए कि सित्तनवासल गुफा जो है, ठीक है, राज्य अगर आपसे पूछा जाए तो तमिलनाडु और जिला पुदुकोट्टई, ठीक है, और किस नदी के किनारे बह मतलब स्थित है, किस नदी के किनारे स्थित है सित्तनवासल की गुफा? तो कावेरी नदी के किनारे स्थित है। आप आंसर में कावेरी नदी को टिक करेंगे। अच्छा, सित्तनवासल गुफा की खोज कब की गई थी? तो याद रखेंगे 1934 ईस्वी में प्रोफेसर दुर्बील ने सित्तनवासल गुफाओं की खोज की, ठीक है। और ये गुफाएं पांड्यकालीन हैं। इन गुफाओं में जो चित्र बने हैं वो छत तथा स्तंभों पर बने हैं और इस गुफा का अन्य नाम भी है, यानी कि आखिर कोइल नाम से जाना जाता है सित्तनवासल गुफाओं को, ये भी आप ध्यान रखेंगे। कई बार एग्जाम में आपसे सित्तनवासल गुफा ना देकर आपसे पूछा जाए कि आखिर कोइल गुफा कौन सी गुफा है या फिर कहाँ पर स्थित है, तो आप याद रखेंगे कि सित्तनवासल गुफा का ही अन्य नाम है आखिर कोइल, ठीक है। और सर्वप्रथम इन गुफाओं को किसने देखा था? तो टी एस गोपीनाथ ने सित्तनवासल गुफा को सर्वप्रथम देखा था। अच्छा, सित्तनवासल का अर्थ क्या होता है? तो ये भी आप जरूर जानिए। सित्तनवासल का अर्थ होता है जैन संतों का सिद्ध निवास स्थल, ठीक है। और इसी तरह से और और भी इसके विषय में जानकारी आपको चैनल पे वीडियो दिया गया है, गुफाओं की चित्रकला Playlist है, वहाँ पे सभी गुफाओं के विषय में आपको जानकारी मिल जाएगी, तो आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और ये सित्तनवासल की जो गुफा है ये जैन धर्म से संबंधित है और साथ ही यहाँ पर और भी धर्मों के चित्र मिलते हैं, क्योंकि कहा जाता है जैन धर्म और जैनेतर अर्थात जैन से इतर यानी कि अलग चित्र भी यहाँ पर प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं थोड़ा सा। सित्तनवासल गुफा मंदिर जो है ये चट्टान काट कर बनाया गया है और यहाँ का जो विषय रहा है जैन व जैनेतर है, जो पूर्णतः लौकिक है, ठीक है। और इसके प्रमुख चित्र कौन-कौन से हैं तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। सित्तनवासल गुफा में जो प्रमुख चित्र हैं, गर्दन फुलाए मोर का चित्र यहाँ मिलता है, अर्धनारीश्वर का चित्र मिलता है, सरोवर में कमल दल का चित्र मिलता है, तीन दिव्य पुरुष आकृतियाँ, ये फेमस चित्र हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जोगीमारा गुफा के चित्रों का हिस्सा नहीं है। मानव आकृति, मछली, हाथी, नारियल पेड़ के साथ प्राकृतिक दृश्य। तो जोगीमारा गुफा के चित्रों का हिस्सा इनमें से कौन सा नहीं है? ऑप्शन डी, नारियल पेड़ के साथ प्राकृतिक दृश्य। मानव आकृति मिल जाएगा, मछली और हाथी तीनों ही मिलते हैं, लेकिन नारियल पेड़ के साथ प्राकृतिक दृश्य नहीं मिलता है। राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है।
और अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अजंता की चित्रकला क्या वर्णित करती है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि अजंता में बौद्ध जातक कहानियाँ मिलते हैं, इनका वर्णन चित्रण मिलता है। तो राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, बौद्ध जातक कहानियाँ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, सित्तनवासल गुफाओं के छत पर डैश की छवियाँ मिलती हैं। ठीक है, सित्तनवासल गुफाओं के छत पर किसकी छवियाँ दिखाई देती हैं? कमल सरोवर, भगवान शिव, भगवान विष्णु, बुद्ध। तो अभी हमने आपको बताया कि यहाँ पर कमल सरोवर यानी कि सरोवर में कमल दल का चित्र मिलता है। तो राइट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, कमल सरोवर। इसके विषय में काफ़ी जानकारी मैंने पहले ही दे दी है। तो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बादामी गुफा संख्या चार की छवियां हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर ए हो जाएगा, आदिनाथ जैन तीर्थकर। ठीक है, आदिनाथ जैन तीर्थकर जो हैं ये बादामी गुफा संख्या चार में चित्रित हैं और बादामी की गुफाओं का वीडियो भी आप चैनल पर देख सकते हैं। ठीक है, आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, अजंता गुफा संख्या एक का चित्र है। अजंता की गुफा संख्या एक में वज्रपाणि का चित्र आपको मिलता है। तो राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाता है, वज्रपाणि। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, प्रसिद्ध बौद्ध भित्ति चित्रकला पद्मपाणि बोधिसत्व स्थित है। पद्मपाणि बोधिसत्व कहाँ पर स्थित है? तो आप लोग अच्छे से जानते हैं कि पद्मपाणि बोधिसत्व का जो चित्र है ये अजंता गुफाओं में मिलता है। राइट आंसर बी हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस राज्य में एलोरा गुफाएं स्थित हैं? एलोरा की गुफाएं औरंगाबाद जिले महाराष्ट्र में स्थित हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर बी हो जाएगा, महाराष्ट्र। ठीक है, और इन गुफाओं का निर्माण राष्ट्रकूट राजवंश के शासनकाल में हुआ था। एलोरा में कैलाश मंदिर है, प्रसिद्ध कैलाश मंदिर, ठीक है, जिसका निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था, राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए, बाघ गुफाओं की अवधि है। तो बाघ गुफाओं की जो अवधि है ये सातवाहन राजवंश, राइट आंसर ए हो जाएगा यहाँ पर। बाघ की गुफाओं की अवधि सातवाहन एवं गुप्त राजवंश की है ये। और कला इतिहासकार विंसेंट स्मिथ ने बाघ गुफा की चित्रकारी का समय जो बताया है 626 से 628 ईस्वी माना है। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बादामी गुफा संख्या एक की छवियां हैं, तो राइट आंसर ए हो जाएगा, नटराज के रूप में भगवान शिव। मैंने इसके पहले क्वेश्चन में आपको ये बता दिया था। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी टू के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। कुछ क्लियर कम है ये पेज, तो आप इसको मैनेज कीजिएगा। जोगीमारा गुफा के चित्रों की अवधि यहाँ पर पूछी गई है। जोगीमारा गुफा के चित्रों की अवधि है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, जोगीमारा गुफा के चित्रों की जो अवधि है वो अजंता गुफाओं से पहले की है, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, बादामी गुफाओं को डैश के तहत विकसित किया गया। बादामी गुफाओं को चालुक्यों के तहत विकसित किया गया है, राइट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी फाइव, जोगीमारा गुफाएं स्थित हैं, तो जोगीमारा की गुफाएं छत्तीसगढ़ में स्थित है, राइट आंसर बी। ठीक है, छत्तीसगढ़ के सरगुजा रियासत में स्थित हैं जोगीमारा की गुफाएं और नर्मदा नदी के उद्गम स्थल रामगढ़ की पहाड़ियों पर स्थित है। जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी सिक्स देखिए, अजंता गुफाओं का कब पता चला? तो अजंता गुफाओं का पता चला 1819 में। ठीक है, जॉन स्मिथ ने इसकी खोज की 1819 में। अजंता गुफाओं की खोज 1819 में जॉन स्मिथ ने की, राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता गुफाओं के विषय में, सभी गुफाओं के विषय में आप डिटेल में चैनल पे आप पढ़ सकते हैं, वीडियो दिया गया है Playlist में, क्रम से आपको सभी वीडियो मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, अजंता गुफाएं डैश के पास स्थित हैं, तो यहाँ पर राइट आंसर ए हो जाएगा, औरंगाबाद के पास स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं,
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिए, किस साम्राज्य ने एलोरा गुफा कला को विकसित किया? यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी राष्ट्रकूट। ठीक है, राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम के द्वारा एलोरा गुफा कला को विकसित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और याद रखेंगे एलोरा गुफा मंदिर में रावण द्वारा कैलाश पर्वत को उठाए जाने का दृश्य है। इसके पहले भी ये क्वेश्चन आ चुके हैं तो मैंने बता दिया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए, बाघ गुफा चित्रों में उपयोग की जाने वाली टेक्निक क्या है? तो बाघ गुफा के चित्रों में जो तकनीक उपयोग में लाई गई है वो है चूने का प्लास्टर चढ़ा कर टेम्परा रंगों से। मेन आप याद रखेंगे टेम्परा रंगों से चित्रण किया गया है बाघ के गुफाओं में भित्ति पर। ठीक है, किस पर? भित्ति पर है। याद रखेंगे बाघ गुफाओं की जो चट्टानें हैं वो भुरभुरे बलुए पत्थर की हैं। ठीक है, और यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, टेम्परा तकनीक का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी है, अजंता की गुफा क्रमांक 26 में बनी महापरिनिर्वाण मूर्ति बुद्ध के जीवन के किस घटना से संबंधित है? तो जन्म, घर छोड़कर जाना, विवाह, मृत्यु। आप जानते हैं कि महापरिनिर्वाण जो होता है ये मृत्यु होता है, ठीक है। तो अजंता गुफा संख्या 26 में महापरिनिर्वाण की मूर्ति जो है बुद्ध के मृत्यु के जीवन से संबंधित है, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा। बुद्ध के महापरिनिर्वाण को दर्शाने वाली लेटी हुई मुद्रा की प्रतिमाएं, आकृतियां नासिक, कन्हेरी और पोलोनरुआ यानी श्रीलंका अजंता में बनी हैं, ये भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, अजंता के किस गुफा मंदिर में प्रसिद्ध भित्ति चित्र बोधिसत्व पद्मपाणि, बहुत ही अच्छा और फेमस चित्र है। आपसे लगभग जितने भी अब तक के आर्ट एग्जाम हुए हैं सभी में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अजंता के किस गुफा मंदिर में प्रसिद्ध भित्ति चित्र बोधिसत्व पद्मपाणि चित्रित किया गया है? तो ये है आपका गुफा संख्या एक में, राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। अजंता गुफा का वीडियो आप ज़रूर देखें, चैनल पर दिया गया है। और यहाँ पर ध्यान दीजिए कि एलोरा की गुफाएँ, एलोरा की गुफाएँ डैश के निकट स्थित हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पर हम हैं, एलोरा की गुफाएँ डैश के निकट स्थित हैं। तो एलोरा की गुफाएँ किसके निकट स्थित हैं? आप अच्छे से जानते हैं कि एलोरा की गुफाएँ जो हैं ये अजंता गुफाओं के निकट स्थित हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अजंता गुफाओं के पास ही एलोरा की गुफाएं भी स्थित हैं। और एलो, एलोरा गुफा का जो नाम है, ठीक है, बैरुल के नाम से जाना जाता है। प्राचीन नाम इसका एलापुर अंचल था, याद रखेंगे। और कुछ लोग एलोरा गुफा को बैरुल के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी थ्री देखिए, प्रसिद्ध शैल उत्कीर्ण त्रिमूर्ति में है। तो त्रिमूर्ति कहाँ है? त्रिमूर्ति जो है ये एलिफेंटा गुफाओं में है। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाता है। और त्रिमूर्ति की ऊंचाई यहाँ पर 20 फीट बताई गई है, 6.1 मीटर ऊंची प्रतिमा है, जिसे क्या कहा जाता है? महेश मूर्ति कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, एलोरा स्थित कैलाश मंदिर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुके हैं क्योंकि ये एग्जाम के वाइज यहाँ पे सभी क्वेश्चन लिए जाते हैं, जितने भी आर्ट एग्जाम हुए हैं। अगर आपने youth competition times art book पूरी कर ली तो समझिए अब तक के जितने भी आर्ट एग्जाम हुए हैं सभी क्वेश्चन आपने कर लिए हैं, ठीक है। एलोरा स्थित कैलाश मंदिर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, राष्ट्रकूटों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, एलिफेंटा गुफा मंदिर कहाँ स्थित है? एलिफेंटा गुफा मंदिर कहाँ स्थित है? तो अभी हमने बताया कि एलिफेंटा की गुफाएँ जो हैं ये महाराष्ट्र में स्थित हैं। राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाता है। यहाँ पर देख लीजिए डिस्क्रिप्शन में, एलिफेंटा गुफा समुद्र तट से छः मील मुंबई समुद्र तट के अंदर एक छोटे से टापू महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। एलिफेंटा का जो वास्तविक नाम था क्या था? धारापुरी था। एलिफेंटा नाम किसने दिया? पुर्तगालियों के द्वारा दिया गया है, ठीक है। ये भी आप याद रखेंगे, क्वेश्चन बनता है कि एलिफेंटा गुफा को एलिफेंटा नाम किसने दिया? पुर्तगालियों ने दिया, ठीक है। Next question, question number thirty six देखिए, भारतीय चित्रकला में सर्वप्रथम छतों पर बने चित्रों के उदाहरण किस गुफा से प्राप्त होते हैं? तो यहाँ पर सर्वप्रथम की बात की गई है, इसलिए राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, जोगीमारा गुफा चित्र। जोगीमारा की गुफाओं में सबसे पहले छतों पर बने चित्रों के उदाहरण मिले हुए हैं, ठीक है। और जोगीमारा गुफा की माप भी आपसे पूछी जाती है एग्जाम में, तो याद रखेंगे दस फीट लंबी है और छः फीट चौड़ी है, छः फीट ऊंची भी है, ठीक है। Ten into six into six. और यहाँ पर चित्र कहाँ पर बने हैं? छत पर बने हुए मिले हैं, ठीक है। साथ ही आप ये भी जान लीजिए कि 1914 ईस्वी में असित कुमार तथा क्षेमेंद्र नाथ गुप्त ने जोगीमारा के गुफा के चित्रों का अध्ययन किया था, ठीक है। और सात चित्रों के खंडित अवशेषों का इन्होंने इस गुफा में वर्णन दिया है। और कुछ विद्वानों ने इन गुफाओं एवं विषय को लेकर काफ़ी मतभेद है, यानी कि डॉक्टर ब्लॉक ने जोगीमारा गुफा चित्रों को यूनानी विषय बताया है, रायकृष्ण दास ने जैन धर्म से संबंधित माना है और एशिया की सबसे प्राचीन नाट्यशाला सीता बोंगड़ा भी इसी गुफा में थी। और सन 1914 ईस्वी में जोगीमारा के चित्रों की प्रतिकृतियां जो है असित कुमार तथा क्षेमेंद्रनाथ, क्षेमेंद्र नाथ गुप्त ने तैयार की। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। जोगीमारा गुफा के चित्रों की प्रतिकृतियां किसने तैयार की? तो 1914 ईस्वी में असित कुमार तथा क्षेमेंद्रनाथ गुप्त ने तैयार की। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। कला सिद्धांत से संबंधित प्रभाविता का उत्तम उदाहरण निम्नलिखित किस कलाकृति में देखा जा सकता है? ठीक है, प्रभाविता का जो उदाहरण है ये राहुल समर्पण नामक कलाकृति में दिखाई देता है। और प्रभाविता है क्या? तो प्रभाविता उस सिद्धांत को कहते हैं जिसमें दर्शक की दृष्टि सर्वप्रथम, अ, मुख्य आकर्षक के केंद्र पर पहुंच जाती है, ठीक है। अ, अन्य आकृतियों पर, अ, विचरण कर संपूर्ण चित्र का वो रसास्वादन करती है उसके बाद, ठीक है। और भारतीय चित्रों में प्रभाविता सिद्धांत का बहुत ही सुंदरतापूर्वक प्रयोग किया गया है। जैसे आप देख सकते हैं अजंता के पद्मपाणि बोधिसत्व में मार विजय, राहुल समर्पण तथा बाघ गुफा के समूह नर्तक के चित्रों में प्रभाविता के सिद्धांत से दर्शक की दृष्टि काफ़ी, अ, प्रभावित हो जाती है, ठीक है।
तो याद रखेंगे प्रभाविता का उत्तम उदाहरण जो है ये आपको कहाँ पर दिखाई देता है? राहुल समर्पण। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, राहुल समर्पण। किस कलाकृति में देखा जाता है? राहुल समर्पण में। Right answer C. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। एक तरफ सूची फर्स्ट है और एक तरफ सूची सेकंड है। सूची फर्स्ट में गुफा, गुफाओं के नाम दिए गए हैं और सूची सेकंड में आ, किस वंश के द्वारा ये गुफाएं निर्मित की गई नाम दिया गया है। तो बादामी गुफा मंदिर है, बराबर की गुफाएं हैं, एलिफेंटा की गुफा है, उदयगिरी। साइड में आपको सूची सेकंड में है मौर्य, चालुक्य, गुप्त, कलचुरी। ठीक है, तो यहाँ पर आपको मिलान करना है। तो बादामी गुफा मंदिर किससे रिलेटेड है यहाँ पर? आप जानते हैं कि बादामी की गुफाएं जो हैं ये चालुक्य वंश के द्वारा निर्मित की गई हैं और बराबर की गुफाएं जो हैं ये मौर्य शासकों के द्वारा, एलिफेंटा की गुफाएं कलचुरी के द्वारा और उदयगिरी की गुफाएं गुप्त वंश में। ठीक है, हमने कई बार ये सब कुछ आपको बताया है, जितने भी वीडियोस मिलते गए हैं तो सब में ये चीज़ें ही रिपीट हुई हैं, कुछ भी अलग और नया नहीं रहता है। ठीक है, तो पहले भी ये सभी क्वेश्चन कराए गए हैं चैनल पर, अगर आपने वो सब भी वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। तो चलिए इसका मिलान कर लेते हैं। बादामी गुफा मंदिर हो जाएगा आपका चालुक्य, बराबर की गुफाएं मौर्य साम्राज्य, एलिफेंटा की गुफाएं होंगी आपकी कलचुरी और उदयगिरी की गुफाएं मैंने कई बार बताया है गुप्त वंश। ठीक है, इस तरह से देखिए किस में ये ऑप्शन दिए गए हैं, वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम ए वाला देखते हैं। ठीक है, ए का दूसरा यहाँ पर आपको मिलता है, ए का दूसरा, उसके बाद बी का, ठीक है, ए का दूसरा, बी का पहला मौर्य, ठीक, और सी का चौथा, डी का तीसरा। तो ये आपका राइट आंसर कौन सा हो जाता है? Option A, right answer option A. ठीक है, अब हम देखते हैं जोगीमारा गुफा के क्वेश्चन। ठीक है, अभी तक यहाँ पर जो क्वेश्चन कराए गए हैं तो सभी गुफाओं को मिलाकर के प्रश्न थे, हर एग्जाम से लिए गए थे। अब यहाँ पर आपको हम एक एक गुफाओं के अलग अलग से प्रश्न करवा रहे हैं। ठीक है, देखिए ये आपका क्वेश्चन जो है डीएसएसबी में आया हुआ है, जोगीमारा गुफा की ऊंचाई कितनी है? हमने अभी बताया कि जोगीमारा गुफा की ऊंचाई कितनी है, ten into six into six. तो यहाँ ऑप्शन में आपको सिक्स मिल रहा है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, सिक्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, जोगीमारा किस लिए प्रसिद्ध है? मूर्तियों के लिए, भित्ति चित्र के लिए, योगियों के समाधि के लिए, इनमें से किसी के लिए नहीं। तो आप जानते हैं कि भित्ति चित्र के लिए फेमस है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भित्ति चित्र के लिए। जोगीमारा की गुफा किस लिए फेमस है? भित्ति चित्र के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी वन, अजंता के चित्र व मूर्ति किस धर्म से संबंधित है? तो यहाँ पर आप सभी लोगों को ये अब तक इतना रिपीट हुआ है क्वेश्चन कि आप जान ही जान ही गए होंगे कि ये बौद्ध धर्म होगा। यहाँ पे राइट आंसर डी, अजंता के जो चित्र व मूर्ति हैं ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी वन के बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, जोगीमारा गुफा किस पहाड़ी में स्थित है? ठीक है, तो जोगीमारा की गुफा है जो ये किस पहाड़ी में है? रामगढ़ की पहाड़ी में है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन,
जोगीमारा की गुफाएँ कहाँ स्थित है? तो देखिए जोगीमारा की जो गुफाएँ हैं ये पहले पहले मध्य प्रदेश में थी, ठीक है। आ, लेकिन अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए जोगीमारा की गुफाएँ कहाँ स्थित है और ऑप्शन में छत्तीसगढ़ मिलता है तो आपका आंसर होगा छत्तीसगढ़, ठीक है, क्योंकि मध्य प्रदेश की ये भूतपूर्व पहले सरगुजा रियासत में थी, ठीक है, मध्य प्रदेश की, लेकिन अब ये छत्तीसगढ़ में है तो आपका आंसर छत्तीसगढ़ होगा। और अगर ऑप्शन में आपको मध्य प्रदेश मिलता है तो आपका राइट आंसर मध्य प्रदेश ही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए दिया भी गया है कि जोगीमारा की गुफा मध्य प्रदेश की भूतपूर्व सरगुजा रियासत, जिसे दसवीं शताब्दी में डंडोर तथा रामायण काल में झारखंड कहा जाता था, अमरनाथ नामक स्थान पर नर्मदा नदी के उद्गम स्थल पर रामगढ़ की पहाड़ियों में स्थित है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कंफ्यूजन नहीं रखेंगे, अगर आपको ऑप्शन में छत्तीसगढ़ मिलता है तो आप छत्तीसगढ़ को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखिए, जोगीमारा की गुफा की लंबाई यहाँ पर आपसे पूछी गई है तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा दस फीट। ठीक है, ten into six into six, तो दस लंबाई है, छः इसकी चौड़ाई है और छः ही फीट इसकी ऊंचाई है, तो आप इसे याद रखेंगे और ये कई बार पूछा भी गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, भित्ति चित्रण की कला भारत में कहाँ से प्रारंभ हुई? भित्ति चित्रण की कला भारत में कहाँ से प्रारंभ हुई है? तो आप जानते हैं कि जोगीमारा की गुफाओं से ही भित्ति चित्रण की कला सर्वप्रथम प्रारंभ हुई है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, सबसे प्राचीन भित्ति चित्रण का उदाहरण जोगीमारा की गुफा से ही मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जोगीमारा के चित्र बने हैं। फोर्टी सिक्स देखिए, जोगीमारा के चित्र बने हैं तो कहाँ पर बने हैं? ये छत पर बने हुए हैं। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है और ये टीजीटी 2005 में आया था कि जोगीमारा की गुफा कहाँ स्थित है और यहाँ पर ऑप्शन में आपको छत्तीसगढ़ मिलता है तो आपका यही राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखिए, जोगीमारा गुफा में ईसा से कितने वर्ष पूर्व के चित्र मिलते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, 300 ईसा पूर्व चित्र यहाँ पर मिलते हैं। ठीक है, डॉक्टर ब्लॉक के अनुसार इस गुफा के लेख तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं और यहाँ के चित्रों की शैली जो है समकालीन भरहुत और सांची की मूर्ति कला के समान है, यानी कि साम्यता रखती है, यानी कि समान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, जोगीमारा के चित्र बने हैं तो कहाँ पर बने हैं? छत पर। अभी हमने ये क्वेश्चन करवाया, रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब यहाँ से आपका अभी तक आपने जो क्वेश्चन किया वो जोगीमारा गुफाओं से रिलेटेड सभी प्रश्न थे। ठीक है, अब मतलब एक एक गुफा का अलग-अलग भी प्रश्न दिया गया है यूथ की बुक में। तो जोगीमारा गुफा के क्वेश्चन हो गए हैं। अब हम अजंता की गुफाओं के सभी प्रश्नों को करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी और ये आ, मिलान वाला ही क्वेश्चन है, कूट इसका अलग-अलग दिया है। अजंता की कौन सी गुफाएं अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं? उनतीस गुफाएं, पांच चैत्य, सभी विहार, श्री फर्गूसन द्वारा दी गई संख्या। तो यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, नीचे आपका ये कूट दिया गया है ए बी सी डी करके, और कौन सा कूट यहाँ पर सही है पूछा गया है। अजंता की कौन सी गुफाएं अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं? तो ध्यान दीजिएगा कि अजंता जो है, ठीक है, सबसे पहले तो याद याद रखेंगे कि अजंता फरदपुर ग्राम से, ठीक है, साढ़े छः किलोमीटर दूरी पर महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित है। और इन गुफाओं की खोज किसने की थी? तो अजंता गुफाओं की खोज जॉन स्मिथ ने की थी। जॉन स्मिथ व उनके दल द्वारा सन 1819 में की गई थी। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, पहला, दूसरा और चौथा यहाँ पर सही है। यानी कि अजंता की कौन सी गुफाएं अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं? पहला उनतीस गुफाएं, ठीक है, उनतीस गुफाएं अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं। दूसरा यानी कि पांच चैत्य गुफाएं हैं, ये भी सही है। और चौथा श्री फर्गूसन द्वारा संख्या दी गई। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, अजंता गुफा संख्या डैश में फाइटिंग बुल विषय पर एक चित्रकारी है। तो किस गुफा संख्या में है फाइटिंग बुल विषय पर चित्रकारी? फाइटिंग बुल यानी कि बैलों की लड़ाई, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ये गुफा संख्या एक में है। अजंता की गुफा संख्या एक में फाइटिंग बुल यानी कि बैलों की लड़ाई के विषय पर चित्रकारी की गई है।
चलिए इसका डिस्क्रिप्शन थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं, जिससे आपको और भी कुछ जानने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है अजंता गुफा संख्या एक में फाइटिंग बुल यानी कि बैलों की लड़ाई के विषय पर चित्रकारी की गई है। एक दीवालगीर ब्रैकेट के ऊपरी भाग पर सांडों की लड़ाई जिसे कह सकते हैं, ठीक है, उसका अंकन किया गया है। और चित्र में क्या दिखाया गया है? अत्यधिक गति और सुडौलता एवं बल, ठीक है। साथ ही देखिए अजंता गुफा संख्या एक में खंभों पर सुंदर खुदाई की गई है और गर्भगृह में 20 फीट चौड़े चबूतरे पर भगवान बुद्ध की धर्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा में विशाल प्रतिमा भी बनी है। गुफा संख्या एक गुहा मंदिर 500 ईस्वी से 625 ईस्वी के मध्य बना। इसमें कुछ चित्र जो है वाकाटक साम्राज्य के अंतिम वर्षों में और कुछ चित्र चालुक्य राजाओं के समय में भी बने हैं। यहाँ के कौन-कौन से चित्र हैं तो आप देखिए अजंता गुफा संख्या एक के चित्र। शिवी जातक की कथा आपको मिलती है, वज्रपाणी मिलता है, पद्म पद्मपाणि बोधिसत्व, मार विजय भी है। देखिए मार विजय का अगर चित्र आपसे पूछा जाए तो अजंता की गुफा संख्या एक में है, लेकिन अगर मार विजय की मूर्ति शिल्प पूछी जाए तो ये गुफा संख्या 26 में आपको मिलेगी, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन मत रखिएगा। नागराज शंखपाल, नागराज की सभा, चालुक्य राजा पुत्र केशियन सेकंड के दरबार में ईरानी राजदूत श्रीवास्ती का चमत यानी श्रावस्ती का चमत्कार, महाजनक का वैराग्य, नृत्यवादन, बैलों की लड़ाई, चींटियों के पहाड़ पर सांप की तपस्या, नंद तथा सुंदरी की कथा, नृत्यवादन, अवलोकितेश्वर बोधिसत्व, ईरानी दैत्य, काली राजकुमारी और श्रावस्ती का चमत्कार। तो ये सभी चित्र कहाँ हैं? अजंता की गुफा संख्या एक में है। और ज़्यादा आप अच्छे से जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल की Playlist जरूर देखें, गुफाओं की चित्रकला, वहाँ आपको सभी गुफाएं मिलेंगी। क्वेश्चन नंबर 52 देखिए, अजंता गुफाओं में गुफा संख्या डैश में मरणासन्न राजकुमारी नामक आकृति की चित्रकारी की गई है। तो ये किस गुफा में है? ठीक है, मरणासन्न राजकुमारी बहुत बार पूछा गया है, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट, आप इसको लगा के चलेंगे। तो मरणासन्न राजकुमारी जो है ये अजंता की गुफा संख्या 16 में है। राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। ठीक है, मरती राजकुमारी भी कहा जा सकता है। तो मरणासन्न राजकुमारी अगर आपसे पूछा जाए तो अजंता की गुफा संख्या 16 में है। ठीक है, और इस चित्र के विषय में ग्रिफिथ्स महोदय का मत है कि यह फ्लोरेंस के चित्रकार इससे अच्छा रेखांकन कर सकता है, यानी कि और वेनिस का कलाकार अच्छा रंग भर सकता है, किंतु दोनों में से कोई इससे सुंदर भाव का प्रदर्शन नहीं कर सकता, यानी इसमें भाव का प्रदर्शन जो है वो बहुत ही बेहतर ढंग से किया गया है। ठीक है,
अच्छा, चलिए हम देख लेते हैं अजंता की गुफा संख्या 16 के प्रसिद्ध चित्र। तो इसी तरह से आपके और भी क्वेश्चन तैयार होते हुए चलेंगे। अजंता की गुफा संख्या 16 के प्रसिद्ध चित्र हैं माया देवी का स्वप्न, नंद की दीक्षा, हस्ती जातक, महाउमंग जातक, नंद कुमार का वैराग्य, बुद्ध उपदेश, सुजाता की कहानी, नंद कुमार का वैराग्य या भिक्षु होना एक ही है, अजात शत्रु व बुद्ध की भेंट, बुद्ध की पाठशाला, बुद्ध के गृह त्याग का दृश्य, सुजाता की खीर, राजगृह की गलियों में भिक्षा पात्र लिए बुद्ध, आषाढ़ में गौतम की प्रथम तपस्या। देखिए, जो भी पूछे जा चुके क्वेश्चन है वो तो आपको आना ही चाहिए, साथ में आपको वो भी चित्र पता होने चाहिए जो आपके आने वाले एग्जाम में नए क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 53, अजंता गुफाओं की चित्रकारी में किस चित्रकारी में हाथी भगवान बुद्ध का प्रतिरूपण करते हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है और ये आ, आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि अजंता गुफाओं की चित्रकारी में कौन सा चित्र ऐसा है जिसमें हाथी भगवान बुद्ध का प्रतिरूपण करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक, यहाँ पे छदंता जातक लिखा है लेकिन मेनली ये आपका छदंत जातक है, तो आप याद रखेंगे छदंत जातक। ठीक, ये देखिए यहाँ पर दिया भी गया है छदंत जातक, जिसमें हाथी भगवान बुद्ध का प्रतिरूपण करते हैं। और ये किस गुफा में है तो ये भी याद रखेंगे कि अजंता की गुफा संख्या 10 में आपको छदंत जातक की कथा का चित्र मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 54, अजंता की गुफाओं के परिसर में 30 गुफाएं हैं, इनमें से 5 गुफाएं यानी कि गुफा संख्या डैश चैत्य दूर छोर पर स्कूल के साथ प्रार्थना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, गुफा संख्या 9, 10, 19, 26 और 29, ये सभी गुफाएं चैत्य गुफाएं हैं। ठीक है, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और ये एनवीएस में पूछा गया प्रश्न है। चलिए यहाँ पे डिटेल में जानते हैं। अजंता की गुफा में 30 गुफाएं हैं अजंता में, और यहाँ पर 5 गुफाएं जो है चैत्य हैं। कौन कौन सी? 9वीं, 10वीं, 19वीं, 26वीं और 30वीं। अजंता में 25 बिहार गुफाएं हैं, ये भी आप याद रखेंगे। 5 गुफाएं चैत्य हैं और 25 गुफाएं जो है बिहार गुफाएं हैं। चैत्य और बिहार क्या होते हैं अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वर्तमान में अजंता की 6 गुफाओं में 9, 10, 16, 17, 1 और 2 में गुफा चित्र मिलते हैं। ठीक है, गुफाओं में चित्र मिलते हैं। अजंता की गुफा संख्या 2 व 17 में नीले रंग का प्रयोग किया गया है। अजंता की गुफा में नारी चित्रण चरम उपलब्धि में दिखाया गया है। ठीक है, गुफा संख्या 1 में काली राजकुमारी का चित्र है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 55 देखते हैं।
1819 ईस्वी में अजंता गुफाओं की खोज किसने की थी? इसके पहले हमने आपको बता दिया है। 1819 में अजंता गुफाओं की खोज किसने की थी? तो सर जॉन स्मिथ में। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, सर जॉन स्मिथ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें जान लेते हैं। अजंता गुफाओं को सबसे पहले किसने देखा? तो ह्वेनसांग ने देखा था, याद रखेंगे। अजंता गुफाओं के भित्ति चित्रों की अनुकृतियाँ सर्वप्रथम किसने बनाई? रॉबर्ट गिल ने। अजंता भित्ति चित्रों की रचना जो है ये गुप्त राजवंश के शासनकाल में हुई और अजंता गुफा के सबसे प्राचीन चित्र गुफा संख्या नौ व गुफा संख्या दस में पाए जाते हैं। यहाँ पर दो प्रकार की गुफाएं हैं, विहार गुफाएं, चैत्य गुफाएं। जैसा कि मैंने बताया आपको, पांच गुफाएं यहाँ पर चैत्य हैं और पच्चीस गुफाएं जो यहाँ पर हैं विहार गुफाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, फिफ्टी सिक्स नंबर देखिए, अजंता के किस गुफा मंदिर में प्रसिद्ध भित्ति चित्र बोधिसत्व पद्मपाणि चित्रित किया गया है? ये क्वेश्चन अभी ऊपर रिपीट हो चुका है, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे और आंसर तो आपको यहाँ पर दिख ही रहा है। तो चलिए हम बता देते हैं इसका आंसर ऑप्शन डी, गुफा संख्या एक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। मेनली आपको ये बुक करवाने का मेरा एक ही उद्देश्य है कि आप अब तक के जितने भी एग्ज़ाम में आए हुए प्रश्न हैं उनको आप तैयार करेंगे, साथ में ही आप डिस्क्रिप्शन में और भी इम्पॉर्टेंट चीज़ें दी जाती हैं तो उनको भी आप ज़रूर जानिए, क्योंकि आपके आने वाले एग्ज़ाम में नया क्वेश्चन उन्हीं में से बनाया जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन देखिए, अजंता की गुफा क्रमांक छब्बीस में बनी, गुफा क्रमांक छब्बीस में बनी महापरिनिर्वाण मूर्ति बुद्ध के जीवन की किस घटना से संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मृत्यु। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए 58, थोड़ा फास्ट करते हैं, वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। अजंता गुफाओं में कितनी शैली मिल सकती है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन सी है 20। यहाँ पर 20 शैलियाँ मिलती हैं। क्वेश्चन नंबर 59 देखिए, पत्थर की मार विजय मूर्तिकला किस गुफा संख्या में है? अभी हमने ऊपर आपको बताया है ये क्वेश्चन, तो आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर सी होगा। अगर आपसे चित्र पूछा जाए तो गुफा संख्या एक में है, लेकिन अगर आपसे मूर्ति शिल्प की बात की जाए, मार विजय की मूर्ति किस में है, तो गुफा संख्या छब्बीस में आपको मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, पद्मपाणि चित्र में बुद्ध ने किस रंग का कमल धारण किया है? बहुत अच्छा प्रश्न है और ये कई बार आया हुआ है, नीला कमल धारण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पद्मपाणि चित्र का नाम पद्मपाणि है, क्यों? क्यों है पद्मपाणि? पद्म मतलब कमल, पाणी मतलब हाथ, तो हाथ में कमल। ठीक है, राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, हाथ में कमल। Next question, question number sixty two, निम्नलिखित में कौन सी गुफाएं हीनयान दृष्टिकोण को दर्शाती हैं? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पहली, दूसरी और सोलहवीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देखिए, अजंता के भित्ति चित्रों में निम्नलिखित में से किस गुफा ठीक है, किस गुफा की कमी है? रेखीय परिदृश्य किन गुणों की कमी है? ध्यान रखिएगा, किन गुणों की कमी है। रेखीय परिदृश्य की, परिप्रेक्ष्य के बहुतायत की, गतिशीलता की, सम्मुखीन नियम। ठीक है, यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट हो जाता है। तो याद रखेंगे रेखीय परिदृश्य की कमी है यहाँ पर। ठीक है, question number sixty three, question number sixty three का आंसर होगा ऑप्शन ए। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number sixty four, Ajanta गुफाएं किस नदी के तट पर स्थित हैं? तो आप जानते हैं बाघोर नदी। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अधिकांश अजंता गुफाओं को कब चित्रित किया गया? दिए गए विकल्पों में से पहचान करना है। तो आपका right answer option D Mahayana काल में। अधिकांश अजंता गुफाओं के जो चित्र हैं वो महायान काल में चित्रित किए गए। Right answer D. Next question देखिए सिक्सटी सिक्स नंबर, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प अजंता की गुफा संख्या सत्रह से संबंधित नहीं है? ये क्वेश्चन और ये बुक खत्म करने के बाद आपको प्रैक्टिस सेट भी करवाए गए जाएंगे चैनल पर। ठीक है, ये बुक जैसे ही कंप्लीट होगी तो आपका प्रैक्टिस सेट स्टार्ट किया जाएगा। तो आप सभी लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों, आप वीडियो को शेयर नहीं करते हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को शेयर करें। एक वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है और हमारी मेहनत भी लगती है। यहाँ पर आपको सब कुछ बिल्कुल फ्री में दिया जाता है, तो आप प्लीज़ इधर उधर भटकने की कोशिश नहीं करें। आप किसी भी एक चैनल से तैयारी करें, ऐसा मैं नहीं कहती कि आप मेरे ही चैनल से तैयारी करें, लेकिन आप जिस भी चैनल से तैयारी कर रहे हैं अच्छी बात है, आपका सिलेक्शन होना यहाँ पर महत्वपूर्ण बात है। ठीक है, लेकिन प्लीज़ अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को शेयर करना ये आपका भी कर्तव्य होता है। तो लाइक और शेयर करते रहें क्योंकि हमारी भी मेहनत उसमें लगती है और हमारा ये पूरा प्रयास है कि आने वाले जो वैकेंसी है उसमें आपको सिलेक्शन मिलता, मिल जाए। ठीक है, पूरी तरह से हमारी यही कोशिश है। आप कहीं से भी पढ़ें, यूट्यूब से पढ़ें, अपने से प्रिपरेशन करना आवश्यक है, नोट्स बनाना ज़रूरी है। जो भी अपने से नोट्स बनाता है, रिवीजन करता है, सिलेक्शन उसी का होता है। देखिए, किसी भी चैनल से आपका सिलेक्शन नहीं है, चैनल सिर्फ आपकी मदद कर सकता है, आपको चीज़ें प्रोवाइड कर सकता है, लेकिन पढ़ना उसे आपको है। अगर आप पढ़ेंगे नहीं तो फिर हम कितनी भी कोशिश कर लें आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता। इसलिए प्रथम प्रयास तो आपको करना होगा और आपको अच्छी मेहनत करनी होगी, अच्छा टाइम देना होगा, रिवीजन करना होगा, चीज़ें बार-बार पढ़नी होगी। आप देख रहे हैं कितनी हाई मेरिट जा रही है, तो प्लीज़ कंपटीशन बहुत है और मैं रिक्वेस्ट करती हूँ आपसे कि आप मन लगा के तैयारी करें। साथ ही वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। जो भी इम्पोर्टेंट, अ, वीडियोस अपलोड होते हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। चैनल पे बहुत सारे वीडियो दिए गए हैं और यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल हैं। आप किसी भी चैनल से तैयारी करें या फिर आप कहीं भी पढ़ रहे हो, कहीं भी कोचिंग ज्वाइन किए हो, लेकिन मेन उद्देश्य क्या है, आपका गोल क्या है, सिलेक्शन प्राप्त करना। ठीक है, तो आपका फोकस सारा उस पर होना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स देखिए, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प अजंता की गुफा संख्या सत्रह से संबंधित नहीं है? अब यहाँ पर आपको इस तरह के क्वेश्चन में नहीं शब्द जरूर ध्यान देना है, नहीं तो आपका एग्जाम में क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर सी हो जाता है, हंस जातक। ये आपकी गुफा संख्या सत्रह से संबंधित नहीं है। वेसांतर जातक, महाजनक जातक, महाकपि जातक सभी आपके सत्रहवीं गुफा में मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, अजंता के भित्ति चित्रों से पहले किस गुफा में भित्ति चित्रण हुआ है? तो आप सभी जानते हैं जोगीमारा की गुफा में। Right answer option B. Next question देखते हैं, थोड़ा फास्ट चलेंगे। बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र अजंता की किस गुफा में है? गुफा संख्या एक में है। कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सिक्सटी नाइन, अजंता गुफाओं की खोज कब की गई है? तो अजंता गुफाओं की खोज अठारह सौ उन्नीस में जॉन स्मिथ ने की थी। ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवेंटी नंबर देखिए, अजंता के चित्रों का विषय आधारित है। तो अजंता के चित्रों का जो विषय है ये बौद्ध धर्म पर आधारित है। राइट आंसर ऑप्शन बी, भगवान बुद्ध से रिलेटेड चित्र यहाँ पर मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पद्मपाणि बोधिसत्व कहाँ है? पद्मपाणि बोधिसत्व अजंता की गुफाओं में है। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू। देखिए इसके पहले सभी क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं तो हम थोड़ा फास्ट चल रहे हैं। अठारह सौ चौवालीस ईस्वी में सर्वप्रथम किस कलाकार ने अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की है? यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, रॉबर्ट गिल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री देखिए, अजंता की वे कौन सी गुफाएं हैं जिनमें आज भी चित्र मिलते हैं? ठीक, यहाँ पर आपका आंसर सी हो जाएगा, right answer C. Next question देख लेते हैं, सेवेंटी फोर देखिए, अजंता की किस गुफा में मरणोन्मुखी राजकुमारी चित्रित है? गुफा संख्या सोलह में, राइट आंसर बी। कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। सेवेंटी फाइव नंबर देखते हैं, चलिए, अजंता की सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां कहाँ प्रदर्शित की गई थी? हाँ, ये अच्छा क्वेश्चन है। क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां प्रदर्शित की गई थी, क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता के चित्रों की अजंता के चित्रों की चित्रण विधि क्या है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर डी होगा, फ्रेस्को तकनीक यहाँ पर यूज की गई है, फ्रेस्को तकनीक। और अगर आपको टेम्परा विधि मिले तो वो भी आप आंसर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, अजंता की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर आपका ऑप्शन बी महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी एट देखिए, महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाएं किससे संबंधित है? तो ये जातक कथाएं हो जाएगा, right answer option B. Next question, Ajanta की गुफाओं की खोज कब हुई थी? तो अजंता की गुफाओं की खोज अठारह सौ उन्नीस में जॉन स्मिथ ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता के भित्ति चित्र किस धर्म से संबंधित हैं? राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, बौद्ध धर्म से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जातक शब्द का उपयोग हुआ है बुद्ध की यात्राओं के लिए, उपदेशों के लिए, बुद्ध के पूर्व जन्म। तो जातक शब्द जो है ये बुद्ध के पूर्व जन्म के लिए किया गया है। Right answer option C. Next question, भिक्षुक बुद्ध का चित्र किस गुफा में चित्रित है? अजंता की गुफा में। राइट आंसर ऑप्शन बी। ठीक है, गुफा संख्या सत्रह में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल क्या है? तो गुफा संख्या एक का निर्माण काल है छठवीं शताब्दी। राइट आंसर सी। जातक कथाएं क्या है? बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं फिर से रिपीट हुआ है। Right answer C. Next question देखिए, अजंता में क्यूरेटर की नियुक्ति कब की गई थी? अजंता में क्यूरेटर की नियुक्ति 1908 में की गई थी। राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 86, अजंता के चित्रकारों ने पीला रंग बनाया था। तो पीना, पीला रंग किससे बनाया था? संखिया से। ठीक है, पीला रंग संखिया से, याद रखेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 87, अजंता में कितने प्रकार की रेखा शैली का प्रयोग किया गया है? तो यहाँ पर 20 रेखा शैली का प्रयोग किया गया है। राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता के चित्र निर्मित हैं। अजंता के चित्र जो है ये भित्ति पर निर्मित है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता की गुफाएं स्थित हैं महाराष्ट्र में। Right answer B. Next question, Bodhisattva Padmapani नामक चित्र किस गुफा में स्थित है? बोधिसत्व पद्मपाणि गुफा संख्या एक में है। Right answer option A. Next question, Ajanta में कितने प्रकार की गुफाएं हैं? अजंता में दो प्रकार की गुफाएं हैं, चैत्य और विहार गुफाएं। ठीक है, चैत्य गुफाएं जो है इनका निर्माण बौद्ध भिक्षुओं के पूजा अर्चना के लिए किया गया है, जबकि विहार गुफाएं जो हैं ये इनका निर्माण जो है बौद्ध भिक्षुओं के निवास के लिए किया गया है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 92, अजंता गुफाओं के भित्ति चित्रों की अनुकृतियां सर्वप्रथम किस अंग्रेज चित्रकार द्वारा बनाई गई? ठीक है, किस अंग्रेज चित्रकार के द्वारा बनाई गई? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाता है? Option A, Robert Gill. Next question, देखिए फिर से रिपीटेड है, छदंत जातक की कथा का वर्णन है किस गुफा में है? अभी हमने आपको ऊपर बताया, तो ये है गुफा नंबर दस में छदंत जातक की कथा का वर्णन गुफा नंबर दस में मिलता है अजंता की। Next question, question number ninety four, Apsara नामक चित्र अजंता की किस गुफा में है? ठीक है, तो ये गुफा संख्या सत्रह में है अप्सरा का चित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन 95, अजंता की गुफाएँ निम्न में से कहाँ पर स्थित हैं? अजंता की गुफाएँ औरंगाबाद में है। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता गुफाएँ स्थित हैं तो अजंता गुफाएँ महाराष्ट्र राज्य में है। Right answer C. Next question 97, fresco secco तकनीक भारत के किस चित्रण शैली से संबंधित है? अजंता चित्रण शैली से। Right answer option B. Next question, question number 98, Ajanta की चैत्य गुफा थी। ठीक है, चैत्य गुफा क्या थी? पूजा उपासना का स्थान। Right answer A. Next question, Ajanta में गुफाओं की कुल संख्या कितनी है? पहले अजंता में उनतीस गुफाएँ थी, लेकिन अब वर्तमान में अजंता में तीस गुफाएँ मिलती हैं, तो राइट आंसर सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता का चित्र माता पुत्र यशोधरा और राहुल किस संख्या गुफा में है? तो ये है आपका सत्रहवीं गुफा में, राइट आंसर सी। ठीक है, माता पुत्र का चित्र जिसे राहुल, यशोधरा और राहुल के नाम से भी जाना जाता है, राहुल समर्पण के नाम से भी जाना जाता है, तो ये सत्रहवीं गुफा में है। और सत्रहवीं गुफा को चित्रशाला भी कहा जाता है, ये भी आप याद रखेंगे। अजंता की किस गुफा को चित्रशाला कहा जाता है? सत्रहवीं गुफा को, क्योंकि सबसे ज़्यादा चित्र यहाँ पर ही सुरक्षित मिले हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता की किस गुफा में हंस जातक चित्रित है? राइट आंसर ए हो जाएगा, गुफा संख्या सत्रह में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 102, गौतम बुद्ध का उपदेश था तो चरत मिथ्यते बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। गौतम बुद्ध का उपदेश था चरत मिथ्यते बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। Right answer A. Next question, Ajanta में कितनी जातक कथाएँ चित्रित हैं? अजंता में पाँच सौ सैंतालीस जातक कथाएँ चित्रित हैं। Right answer B. Next question, Ajanta चित्रकला का माध्यम क्या है? जब आप सभी प्रश्नों को तैयार कर लेंगे तो कहीं से भी कुछ भी नहीं छूटता है, तो आपका सिलेक्शन तो होना ही होना है। अजंता चित्रकला का माध्यम क्या है? ठीक है, यहाँ पर आपका option right answer option D हो जाएगा, टेम्परा माध्यम। ठीक है, फ्रेस्को तकनीक भी हो सकता है माध्यम आपका। ठीक है, इसमें फ्रेस्को तकनीक भी दिया गया है, लेकिन यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, टेम्परा माध्यम। ठीक है, क्योंकि टेम्परा माध्यम में ही फ्रेस्को तकनीक का प्रयोग किया गया है, है ना, तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा। और इसमें क्या करते हैं, फ्रेस्को सेको में गीली भित्ति पर चित्रकारी की गई है और ये चित्र बौद्ध धर्म से संबंधित है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 105 नंबर देखिए, अजंता की गुफाएँ किस राज्य में पाई गई हैं? राइट आंसर आपका ऑप्शन सी महाराष्ट्र में। कई बार रिपीट हो चुका है प्रश्न। विहार गुफाओं को क्या कहा जाता है? तो आप जानते हैं विहार गुफाओं को संघाराम भी कहा जाता है। Right answer C. Next question, जातक कथाएँ आधारित है बुद्ध के जीवन पर। Right answer C. Next question 108 number देखिए, अजंता भित्ति चित्रों की रचना किस राजवंश के शासन काल में हुई है? तो यहाँ पर आपका वाकाटक बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह सिद्ध है कि अजंता चित्रों में बौद्ध धर्म के दोनों मत निरूपित हैं, हीनयान मत और महायान मत। महायान के दर्शन से संबंधित निम्न कथन दिए जा रहे हैं। वे बुद्ध की दिव्यता में विश्वास करते थे। वे बुद्ध व बोधिसत्वों के अनुग्रह व सहारे से सभी के मोक्ष की कामना करते थे, ठीक है। या फिर वे बुद्ध व बोधिसत्वों की उपास्य मूर्तियों को पूजते थे, या फिर उनके दो प्रमुख दार्शनिक मत थे, माध्यमिक एवं योगाचार। तो यहाँ पे नीचे कूट दिया गया है, ठीक है, यहाँ पर नीचे इधर साइड में कूट दिया गया है। कौन सा कूट यहाँ पर सही है आपको बताना है, कौन सा कूट सही है। तो यहाँ पर आपका उपरोक्त सभी, ठीक है, राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, जितने ही कूट दिए हैं यानी कि जितने ही ऑप्शन दिए हैं सभी सही है। चलिए 110 नंबर देखते हैं। अजंता गुफा में बोधिसत्व पद्मपाणि चित्र किस गुफा में है? बहुत बार रिपीटेड है, गुफा नंबर एक में है बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देख लीजिए 111 नंबर, अजंता गुफाओं की कुल संख्या है। अब यहाँ पर 29 आपको ऑप्शन में है क्योंकि ये पीजीटी 2002 का क्वेश्चन है। अब आपको यहाँ पर 30 मिलेगा तो आप 30 में टिक करेंगे। अगर ऑप्शन में आपको 29 मिलता है तो आप इसको भी टिक कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 112 नंबर, अजंता की गुफा संख्या 17 में कौन सा प्रसिद्ध चित्र स्थित है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा माता पुत्र, right answer B. Next question, हंस जातक अजंता की किस गुफा में है? गुफा संख्या 17 में है। देखिए कुछ चित्र ऐसे हैं जो गुफा संख्या 10 में भी मिल जाते हैं और 17 में भी मिल जाते हैं, तो इसमें भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फ्रेस्को बुनो प्रविधि परिभाषित की जाती है जैसे किसी भी भित्ति पर रंग लगाकर बुनो प्रविधि है, किसी भी प्रकार के रकज ताजी भित्ति पर लगाना बुनो है, विशेष प्रकार से तैयार प्लास्टर भित्ति पर भूमिज यानी प्राकृतिक रूप से प्राप्त रंग लगाना बुनो प्रविधि है। इनमें से कोई नहीं, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है। फ्रेस्को बुनो प्रविधि कैसे परिभाषित की जाती है? तो विशेष प्रकार से तैयार, ठीक है, विशेष प्रकार से तैयार प्लास्टर भित्ति पर भूमिज रंग लगाकर चित्रों का निर्माण किया जाता है। Right answer C. Next question देखिए, दृढ़ कथन का अजंता का वर्तमान स्थल उस समय के शासकों व्यापारियों के दल ने भगवान बुद्ध को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए चुना था। कारण दिया हुआ है, स्थलाकृति की स्थिति कुछ इस प्रकार थी कि वह भगवान बुद्ध के कतिपय जन्म व दार्शनिक प्रतीकों से मेल खाती थी। तो यहाँ पर कौन सा आंसर सही है? दोनों क व ख सही हैं तथा ख क का सही स्पष्टीकरण है, या फिर दोनों क व ख सही हैं, ख क का सही स्पष्टीकरण नहीं है, या फिर केवल क सही है या फिर केवल ख सही है। इस तरह का क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है और ये पीजीटी 2000 का प्रश्न था, तो ऐसे भी प्रश्न आपको मिल सकते हैं पेपर को थोड़ा टफ बनाने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, केवल ख यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 116, अजंता में पूर्ण चित्रित गुफाओं की संख्या के विषय में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही है? राइट आंसर सी। ठीक है, तो पूर्ण चित्रित गुफाओं की संख्या कितनी है? छह गुफाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर भी आपको मिलान ही करना है। तालिका फर्स्ट में दी गई गुफाओं का तालिका सेकंड में दिए गए चित्रों से मिलान करना है। अब अगर आपने अभी तक के क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा है तो निश्चित ही ये प्रश्न तो आप कर ही लेंगे। ठीक है, यहाँ पर इसका कौन सा कूट सही होगा, चलिए देखते हैं। गुफा संख्या दस, गुफा संख्या दस से कौन सा चित्र है? देखिए, अगर इसमें से आपको एक दो भी चित्र पता होंगे तो आप इसको आसानी से कर लेंगे। जैसे माता पुत्र आपको गुफा संख्या सत्रह में मिल जाता है, ठीक है। छदंत जातक आपको गुफा संख्या दस में मिलता है। पद्मपाणि बोधिसत्व गुफा संख्या एक में मिलता है और गुफा संख्या दो में है सुनहरे मृग का धर्मोपदेश। ठीक, तो यहाँ पर आपका देखते हैं कौन सा आंसर यहाँ पर सही है, ऑप्शन सी। ठीक है, राइट आंसर यहाँ पर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर 118, अजंता की अनुकृति का कार्य सर्वप्रथम किसने किया था? अजंता की अनुकृति का कार्य जो था वो मेजर गिल के द्वारा किया गया था। Right answer A. Next question, Ajanta में कुल कितनी गुफाएं हैं? आपको अच्छे से पता है तीस गुफाएं हैं। राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 120 नंबर देखिए, अजंता के भित्ति चित्र किस माध्यम या विधि से निर्मित हैं? तो ये मिश्रित विधि है, आपको याद रखना है। अगर मिश्रित विधि है ऑप्शन में तो आपको मिश्रित विधि ही टिक करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता में कितनी गुफाएं हैं? यहाँ पर उनतीस दिया है तो आप उनतीस को टिक कर दीजिए, लेकिन याद रखेंगे तीस गुफाएं हैं वर्तमान में।
क्योंकि पहले उनतीस गुफाओं की एक श्रेणी थी अजंता में, ठीक है, उनतीस गुफाएँ ही थी, लेकिन बाद में कुछ वर्ष पूर्व एक और गुफा का पता चला था, ठीक है, चौदह व पंद्रह के मध्य में एक और गुफा का पता चला था कुछ वर्ष पहले, तो उसका नाम क्या रखा गया था, पंद्रहवीं ए, यानी कि पंद्रह अ, ठीक है, चौदह और पंद्रह के बीच में मिली थी वो गुफा, पंद्रह अ उसका नाम रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 122 नंबर, जातक कथाएं क्या हैं? बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं बार बार रिपीट हुआ है, D option. Next question, Ajanta की गुफाएं किस प्रांत में हैं? तो ये भी आपको पता ही है, राइट आंसर सी महाराष्ट्र में। नेक्स्ट गुफा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 124 नंबर, महात्मा बुद्ध का गृह त्याग अजंता की किस गुफा में संख्या, किस गुफा में चित्रित है? तो ये है सोलहवीं गुफा में है गृह त्याग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोधिसत्व पद्मपाणि अजंता की किस संख्या गुफा में चित्रित है? राइट आंसर आपका ऑप्शन ए, गुफा संख्या एक में। और आप इससे ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कौन सा क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा बार रिपीट हुआ है, इसको भी आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता की गुफाओं में एक हज़ार बुद्ध, अजंता की गुफाओं में एक हज़ार बुद्ध किस संख्या गुफा में चित्रित है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, गुफा संख्या दो में आपको एक हज़ार बुद्ध का चित्र मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 127, अजंता एलोरा की गुफाएं कितने वर्ष में बनकर तैयार हुई थी? तो ये है 1100 वर्ष, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये चीज़ें आपको कई जगह अलग-अलग भी मिल सकती हैं, ठीक है, तो आप एक अनुमान के आधार पर याद रखिए और ऑप्शन जैसा आपको मिलता है उसके अकॉर्डिंग ही आप टिक करेंगे। यहाँ पर देखिए अजंता कितने मीटर की लंबाई में फैला है, क्वेश्चन नंबर 128 है। तो यहाँ पर 600 गज की लंबाई में बनाई गई हैं ये गुफाएं पूर्व से पश्चिम की ओर, तो 600 यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक सौ उनतीस नंबर देखिए, अजंता में किस धर्म से जुड़े चित्र या मूर्ति नहीं है? तो बौद्ध धर्म है, ठीक है, हिंदू, जैन और ईसाई धर्म नहीं है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी सी डी। कई क्वेश्चन एग्जाम में गलत भी आ जाते हैं तो उसको भी आप ध्यान देंगे, ऐसे क्वेश्चंस पे विवाद भी हो जाता है। अजंता में बोधिसत्व वॉल पेंटिंग किस गुफा में बनी है? राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, गुफा संख्या एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता के चित्र किसके जीवन पर आधारित है? भगवान बुद्ध के, right answer B. Next question, Ajanta में कितनी गुफाएं हैं? तो यहाँ पर right answer, sorry right answer आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, तीस गुफाएं, तीस ऑप्शन में है तो तीस ही लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता गुफाएं कब प्रकाश में आई? 1819 में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अजंता गुफाएं किस धर्म पर आधारित हैं? बौद्ध। राइट आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अजंता की भित्ति चित्रकारी में सतह को तैयार करने में किस तकनीक को अपनाया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। चावल की भूसी और गोंद सहित गाय का गोबर, इसको भी आप याद रखेंगे। चावल की भूसी और गोंद सहित गाय के गोबर का तकनीक को अपनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता गुफाएं स्थित हैं कहाँ पर स्थित हैं? महाराष्ट्र में। Right answer D. Next question, Ajanta की चित्रकला किस चित्रकला के उदाहरण हैं? तो यहाँ पर म्यूरल, राइट आंसर ए हो जाएगा, म्यूरल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता चित्रों का प्रमुख स्थान क्या है? Right answer C, Maharashtra. Next question देखते हैं, अजंता चित्रों का प्रमुख विषय क्या है? बहुत बार रिपीट हो चुका है। राइट आंसर बी, बौद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता के समकालीन चित्र कहाँ मिलते हैं? तो बाघ की गुफाओं में मिलते हैं। राइट आंसर डी, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ इकतालीस नंबर देखिए, विश्व प्रसिद्ध पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का चित्र अजंता की किस गुफा में है? गुफा संख्या एक में है। अब तक तो ये आपको अच्छे से एकदम याद हो गया होगा। अजंता की किस गुफा में मरणासन्न राजकुमारी का चित्र है? मरणासन्न राजकुमारी का चित्र गुफा संख्या सोलह में मिलता है। Right answer A. Next question, भिक्षुक बुद्ध का प्रसिद्ध चित्र अजंता की किस गुफा में मिलता है? राइट आंसर सी, गुफा संख्या सत्रह में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का प्रथम अंकन कहाँ मिलता है? भित्ति चित्र पर मिलता है। पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का प्रथम अंकन कहाँ मिलता है? भित्ति चित्र पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा चित्र अजंता का नहीं है? तो महावीर। ठीक है, वहाँ बौद्ध धर्म से रिलेटेड चित्र है। तो मरणासन राजकुमारी, पद्मपाणि अवलोकितेश्वर, छदन जातक, ये तीनों ही हैं। राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, महावीर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन असंबद्ध है? मुगल चित्रकला, राजस्थानी चित्रकला, कांगड़ा चित्रकला, अजंता चित्रकला। मुगल चित्रकला, राजस्थानी चित्रकला, कांगड़ा चित्रकला, ये तीनों ही लघु चित्रण शैली है, लेकिन अजंता की चित्रकला जो है ये भीति चित्रण कला है। राइट आंसर आपका option D. Next question, Ajanta चित्रों में प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? Bodhisattva Padmapani. Right answer D. Next question देखिए, अजंता में कितनी गुफाएं हैं? तीस। राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता चित्रों का मूल विषय क्या है? बुद्ध चरित। ठीक है, अजंता चित्रों का मूल विषय क्या है? बुद्ध चरित। भगवान बुद्ध के चित्र यहाँ पर हैं, तो राइट आंसर सी। अजंता किस प्रदेश में है? महाराष्ट्र में है। राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता की किस गुफा में हंस जातक भित्ति चित्रण है? गुफा संख्या सत्रह में है। राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल क्या है? सातवीं शताब्दी। Right answer C.
यहाँ पर देखिए सभी गुफाओं का निर्माण काल दिया हुआ है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। महात्मा बुद्ध को भिक्षु के रूप में अजंता की किस गुफा में चित्रित किया गया है? सत्रहवीं गुफा में, राइट आंसर सी। अब यहाँ से आपकी बाघ की गुफाओं के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। चलिए बाघ गुफाओं के प्रश्नों को भी देखते हैं। एलोरा गुफाएं कहाँ स्थित हैं? पहला क्वेश्चन यहाँ पे एलोरा गुफा का दिया हुआ है, तो इसको भी देख लीजिए। यहाँ पर आपका पता ही है कि एलोरा गुफाएं महाराष्ट्र राज्य में है, राइट आंसर डी हो जाता है। अगला प्रश्न है, बाघ गुफाएं किस जनपद में है? ठीक है, तो बाघ की गुफाएं जो है ये थार जनपद में है, right answer D. Next question देखिए, बाघ गुफा में रंग महल किस नंबर की गुफा है? रंग महल जो है ये चौथी गुफा है बाघ की, राइट आंसर ए हो जाएगा। इसके साथ ही आप याद रखेंगे बाघ गुफा में रंग महल जो है ये चौथी गुफा है। इसके साथ ही आप याद रखेंगे कि बाघ की प्रथम गुफा का नाम जो है वो गृह गुफा है और दूसरी गुफा गुसाई गुफा अथवा पंच पांडु की गुफा भी कहलाती है और तीसरी गुफा जो है ये हाथी खाना के नाम से जानी जाती है और चौथी गुफा को रंग महल कहते हैं। तो ये सभी कुछ आपको जानना चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, धार जिले में स्थित बाघ गुफा किस राज्य में स्थित है? ठीक है, मध्य प्रदेश में, right answer option B, Madhya Pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए बाघ गुफाओं को थोड़ा सा देख लेते हैं। बाघ गुफाएं मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित है और सर्वप्रथम इन गुफाओं का जो परिचय तथा विवरण है वो 1818 ईस्वी में लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड ने बम्बई से प्रकाशित किया। इन गुफाओं के चित्रों का 1907 से 1908 ईस्वी के मध्य कर्नल सी ई लुआई ने निरीक्षण किया और इसके पश्चात ये चित्र जो है संसार के सामने आए। ये गुफाएं विंध्याचल पर्वत के दक्षिणी ढाल पर बाघिनी नदी के किनारे स्थित है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 158, बाघ की किस गुफा में सर्वाधिक चित्र बने हैं? तो सर्वाधिक चित्रों की बात अगर की जाती है तो ये आपको मिलते हैं बाघ की चौथी गुफा में, इसीलिए उसे रंग महल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, बाघ में कुल 9 गुफाएं प्राप्त होती हैं, जिसमें से गुफा संख्या 7, 8 और 9 पूर्णतः नष्ट हो चुकी हैं। बाघ की चौथी गुफा में सर्वाधिक चित्र प्राप्त होते हैं। ठीक है, जिनमें नीले रंग के कबूतरों की जोड़ी, गंभीर वार्ता में निमग्न चार गहरे वर्ण के आभूषणधारी पुरुष गायिकाएं, स्त्री गायिकाओं के दो दल, सत्रह घुड़सवार, हाथियों का जुलूस, धर्म चक्र केले के वृक्ष के नीचे बैठकर शिष्यों को उपदेश देते बुद्ध और उपनिषद बुद्ध, ये सभी चित्र मिलते हैं। इसलिए बाकी चौथी गुफा को रंग महल के नाम से जाना जाता है। लेकिन यहाँ ऑप्शन में पहली तीसरी है, दूसरी चौथी है, पहली पांचवी, इसलिए यहाँ पर कोई भी आंसर सही नहीं लगता है।
तो आप ऑप्शन डी के साथ जा सकते हैं, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि चौथी गुफा में ही सर्वाधिक चित्र बने हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। बाघ में कुल कितनी गुफाएँ हैं? तो बाघ में कुल नौ गुफाएँ हैं, right answer B. Next question, Bagh की गुफाएँ स्थित हैं, तो बाघ की गुफाएँ जो है ये मध्य प्रदेश में स्थित हैं। ठीक है, बाघ की गुफाएँ कहाँ हैं? मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। बाघ में कितनी गुफाएँ हैं? बाघ में नौ गुफाएँ हैं। राइट आंसर डी होगा, वही क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है। बाघ की पहली गुफा का क्षेत्रफल क्या है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए बाईस फीट गुणते अठारह फीट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। बाघ गुफाओं को जाना जाता है, बाघ गुफाओं को पंच पांडव के रूप में जाना जाता है। Right answer option B. Next question, Bagh गुफा चित्रों पर किस शैली का प्रभाव है? अजंता शैली का। Right answer C. Next question, Bagh गुहा के भित्ति चित्रों को बनाने में किस तकनीक का प्रयोग किया गया है? तो ग्लू रंग चित्रण तकनीक, आप याद रखेंगे ग्लू रंग चित्रण तकनीक ही किस गुफा में प्रयोग किया गया है? बाघ की गुफाओं में। ये वीडियो देखने के बाद अगर आप चैनल पे जो Playlist है गुफाओं की चित्रकला, उन सभी वीडियो को देख लेते हैं तो आपका ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> सॉरी 166 देखिए, बाघ की गुफाएँ कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर भी राइट आंसर आपका ऑप्शन भी होगा मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाघ की गुफाएँ कहाँ स्थित है? फिर से वही क्वेश्चन रिपीटेड है, right answer B Madhya Pradesh. Next question, अब यहाँ से आपके सित्तन वासल गुफा के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। ठीक है, सित्तन वासल गुफा बहुत अच्छे से आप जानेंगे अगर वीडियो को देख लेंगे तो। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। जैन चित्रकला की आरंभिक मूर्तियां किस प्रसिद्ध गुफा में मिलती हैं? ये आपको सित्तन वासल की गुफाओं में मिलती हैं। ठीक है, जैन चित्रकला की जो प्रारंभिक मूर्तियां हैं ये कहाँ पे मिलती हैं? सित्तन वासल की गुफाओं में। सित्तन वासल की गुफा जो है ये दक्षिण भारत में है। ठीक है, तो दक्षिण भारत में है। और चलिए और भी क्वेश्चन देखते हैं इसका। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन थोड़ा सा क्लियर नहीं दिखाया गया है, ये भी आपसे पूछा गया है कि सित्तन वासल की गुफा कहाँ है, तो ये तमिलनाडु में है, याद रखेंगे, तमिलनाडु के तंजौर जिले के अंतर्गत पद्दुकोट्टई में। ठीक है, राइट आंसर आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ये भी क्वेश्चन क्लियर नहीं दिया गया है। चलिए आगे का प्रश्न देखते हैं।
सित्तनवासल की गुफा किस धर्म से संबंधित है? तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जैन धर्म से ये संबंधित है। यहाँ पर पल्लव शासक महेंद्र वर्मन ने पाँच जैन मूर्तियों का निर्माण सातवीं शताब्दी में कराया था और यह गुफा जैन धर्म से संबंधित है। जैन धर्म से संबंधित कला का प्रथम उदाहरण कहाँ से प्राप्त होता है? तो आप आंसर में सित्तनवासल गुफा को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सित्तनवासल गुफा किस धर्म का मंदिर है? राइट आंसर आपका होगा option C, Jain. Next question देखिए, सित्तनवासल बाघ तथा मातानचेरी किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये भीति चित्रों के लिए, भीति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। राइट आंसर आपका option B. Next question, Sittanavasal के गुफा मंडप किस नदी के तट पर स्थित है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन होगा राइट आंसर सी, कावेरी। बहुत जगह आपको कृष्णा नदी मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर राइट आंसर सी होगा कावेरी नदी।
तो क्वेश्चन नंबर 175 देखिए, बादामी गुफा का निर्माण इनमें से किस राजवंश ने करवाया था? राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, चालुक्य राजवंश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 176। ठीक है, बादामी गुफाएँ किस पर्वत श्रेणी में स्थित हैं? यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बीजापुर पर्वत श्रेणी में। ठीक है, बादामी कर्नाटक प्रांत के बीजापुर जिले में स्थित है और यहाँ पर चार गुफाएँ पाई गई हैं जिनका निर्माण चालुक्यों ने किया। इस गुफा में हिंदू और जैन धर्म से संबंधित चित्रों का निर्माण किया गया है। क्वेश्चन नंबर 177 देखिए, बादामी की गुफाएँ किस राज्य में हैं? तो बादामी की गुफाएँ जो है यहाँ पर देखिए, ये चारों ही विकल्प गलत दिए गए हैं। आपको अभी हमने बताया कि बादामी की गुफाएँ कर्नाटक राज्य में स्थित हैं। ठीक, कर्नाटक राज्य के बीजापुर जिले में स्थित है, ये भी आप याद रखेंगे। 178 नंबर देखिए, बादामी की गुफाओं की खोज किसने की थी? बादामी गुफाओं की खोज स्टेला क्रैमरिश ने की थी। राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बादामी की खोज का श्रेय किसे प्राप्त है? तो यहाँ पर भी आपका आंसर राइट होगा सी, स्टेला क्रैमरिश ने की थी बादामी गुफा चित्रों की खोज। और बादामी में चालुक्यों द्वारा चार गुफा मंदिर बनवाए गए हैं। ठीक है, जिनमें एक जैन धर्म से संबंधित है और तीन ब्राह्मण धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पेज थोड़ा सा क्लियर नहीं है तो आप लोग इसको मैनेज करेंगे। बादामी की गुफा किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन होगा ए, कर्नाटक राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बादामी गुफा का रंगीन चित्र किस सन में प्रस्तुत किया गया था? 1918 में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन,
शिव विवाह से संबंधित दृश्य, शिव विवाह से संबंधित दृश्य का गुफा चित्र किस गुफा में प्राप्त हुआ है? ये प्राप्त हुआ है आपके बादामी की गुफाओं में। कई बार ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरासी, बादामी की गुफाएँ किस शैली का प्रतिनिधित्व करती हैं? बादामी की गुफाएँ किस शैली का प्रतिनिधित्व करती हैं? Chalukya, right answer option B. Next question, Badami किस प्रदेश में है? तो ये है कर्नाटक में, right answer D. Next question देखिए, शिव विवाह से संबंधित दृश्य का गुफा चित्र किस गुफा में प्राप्त है? बादामी की गुफा में, राइट आंसर डी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर अब आपकी एलोरा की गुफाओं के क्वेश्चन दिए गए हैं। दर्शनीय मूर्तिकला महिषासुर मर्दिनी इनमें से किस गुफा में है? तो ये आपकी एलोरा की गुफा में है, right answer A. Next question, Ellora की गुफा संख्या डैश रावण की खाई के नाम से प्रसिद्ध है, तो गुफा संख्या चौदह रावण की खाई के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, एलोरा की जो गुफा संख्या चौदह है ये रावण की खाई के नाम से फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और यहाँ पर थोड़ा सा जानकारी ले लीजिए। एलोरा की गुफा संख्या पंद्रह जो है ये दशावतार मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है और इसका निर्माण दंती दुर्ग सेकंड के काल में हुआ था। एलोरा की गुफा संख्या चौदह रावण की खाई के नाम से प्रसिद्ध है। एलोरा की गुफा संख्या सोलह जो है ये कैलाश मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है और इसका निर्माण कृष्ण प्रथम के काल में आठवीं शताब्दी में हुआ। तो ये इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर सकते हैं। और भी देखिए, एलोरा की गुफा संख्या 21 अगर आपसे पूछा जाए कि एलोरा की गुफा संख्या 21 किस नाम से प्रसिद्ध है तो ये रामेश्वरम मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। एलोरा की गुफा संख्या 29 जो है ये घ्रूमर लेड, ठीक है, घ्रूमर लेड के नाम से प्रसिद्ध है। एलोरा की गुफा संख्या 14 की जो प्रमुख मूर्तियां हैं उसके अंतर्गत है रावणानुग्रह, रावण रावणानुग्रह, ठीक है, अंधकारी नरेश, उमा महेश्वर, नवग्रह, लक्ष्मी और भूदेवी से वेष्टित विष्णु, सप्तमातृकाओं, गणेश सहित महिषासुर मर्दिनी, दुर्गा, गजलक्ष्मी तथा गंगा यमुना की मूर्तियां उल्लेखनीय हैं। ठीक है, एलोरा की गुफा संख्या बत्तीस कई बार पूछी गई है और ये आपके डीएसएसबी का फेमस क्वेश्चन बनता है। एलोरा की गुफा संख्या बत्तीस में इंद्र सभा के नाम से जानी जाती है। ठीक है, और गुफा संख्या तैंतीस जगन्नाथ सभा, गुफा संख्या तीस छोटा कैलाश के नाम से प्रसिद्ध है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सब कुछ, आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एलोरा के गुफा मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो यहाँ पर राइट आंसर आपका होता है सी। ठीक है, एलोरा के जो गुफा मंदिर है इनका निर्माण राष्ट्रकूटों के द्वारा कराया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा स्थित कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? राष्ट्रकूटों के द्वारा। Right answer B. Next question, कौन सी गुफा सबसे उल्लेखनीय थीम को दर्शाती है जिसमें रावण द्वारा माउंट कैलाश हिलाने के थीम को दिखाया गया है? तो ये है गुफा संख्या सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में। राइट आंसर सी। ठीक है, एलोरा का प्राचीन नाम क्या था? वेरुल था, पहले ही बताया जा चुका है। और इसके पहले के अगर आपने तीन चैप्टर के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप चैनल पे प्लेलिस्ट है Youth competition times कला, उसमें आप जाएंगे तो सभी वीडियो आपको क्रम से मिल जाएंगे। ठीक है, और भी चैनल पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए गए हैं, इसके पहले भी पाँच सौ प्रश्नों की श्रृंखला भी दी गई है। उन सभी प्रश्नों को अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करेंगे तो आपके क्वेश्चन आपके दिमाग में एकदम फिट हो जाएंगे और एग्जाम में गलत नहीं हो सकता। एलोरा का प्रमुख मंदिर कौन सा है? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कैलाश मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? तो एलोरा की गुफाएं जो है ये महाराष्ट्र में है। राइट आंसर बी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा प्रसिद्ध है, एलोरा जो है ये मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। राइट आंसर डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एलोरा की गुफाएं और शैलकृत मंदिर हैं, तो यहाँ पर आपको हिंदू, बौद्ध और जैन तीनों के ही मंदिर मिलते हैं। राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलोरा की गुफाएं अजंता की गुफाओं से कितने किलोमीटर दूर हैं? ठीक है, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन का जितना भी ऑप्शन है इसके अकॉर्डिंग सही नहीं है ये। तो यहाँ पर आप डिस्क्रिप्शन को देख सकते हैं कि एलोरा गुफाएं महाराष्ट्र में औरंगाबाद से उनतीस किलोमीटर, ठीक है, उनतीस किलोमीटर तथा अजंता से एक सौ पैंतीस किलोमीटर की दूरी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एलोरा से कौन सा मंदिर एलोरा की जान है? तो एलोरा का जो कैलाश मंदिर है ये एलोरा की जान है। Right answer C. Next question, Ellora में कुल कितनी गुफाएं हैं? चौंतीस गुफाएं हैं। राइट आंसर ए सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण एक राष्ट्रकूट नरेश ने कराया था, उस नरेश का नाम क्या था? तो कृष्णराज प्रथम। Right answer C. Next question, अब हम देखेंगे एलिफेंटा गुफाओं के प्रश्नों को। तो त्रिमूर्ति इनमें से किस गुफा में है? आप सभी लोग जानते हैं एलिफेंटा में है। राइट आंसर सी हो जाता है, जिसे महेश मूर्ति के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, एलिफेंटा गुफा मंदिर कहाँ पर स्थित है? ये महाराष्ट्र में है। Right answer B. Next question, प्रसिद्ध शैल उत्कीर्ण त्रिमूर्ति में है, तो क्या है? एलिफेंटा गुफाओं में है। Right answer C. Next question, विख्यात महेश मूर्ति रॉक कट मूर्ति कहाँ है? ये आपकी एलिफेंटा में है। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलिफेंटा किस लिए प्रसिद्ध है? तो एलिफेंटा भी मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। राइट आंसर बी। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में 204 प्रश्न पूरे कंप्लीट कराए गए हैं यूथ कंपटीशन टाइम्स चित्रकला का। चैप्टर 4 गुफाओं की चित्रकला इस एक वीडियो में पूरा कंप्लीट कराया गया है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हैं तो इस वजह से सभी तक ये वीडियो पहुंच नहीं पाता है। तो आप वीडियो को शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बहुत ही जल्द आप सभी लोगों के बीच आपकी वैकेंसी दिखेगी, तो उसके लिए आप पहले से तैयारी करते रहें। वैकेंसी आने पे केवल रिवीजन किया जाता है, तैयारी हम पहले से रखते हैं। तो अगर आपने अभी तक प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किया है तो प्लीज़ आज से ही आप लग जाइए, अपनी तैयारी बेहतर ढंग से कीजिए और एक सीट आप अपने लिए ज़रूर ले लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.